एक्सरसाइज 10.2 का क्वेश्चन नंबर 5 है, prove that the perpendicular at a point of contact to the tangent to a circle to a circle passes through the centre. ठीक है, तो हम एक सर्कल ड्रॉ कर लेते हैं और उसका जो सेंटर है, सर्कल का सेंटर है ओ, और एक टेंजेंट है ए बी, और पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट क्या है पी। तो हमको क्या प्रूव करना है, हमको ये प्रूव करना है कि पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट और सर्कल के सेंटर को मिलाने वाली जो लाइन है सर्कल के, वो कहाँ से जाती है, सेंटर से जाती है। ठीक है, तो हम यहाँ पे कौन सी मेथड का इस्तेमाल करेंगे, कॉन्ट्राडिक्शन मेथड का इस्तेमाल करेंगे। कायदे से जाने कहाँ से चाहिए, ओ से, सेंटर से जानी चाहिए, लेकिन हम ये एज्यूम करेंगे कॉन्ट्राडिक्शन मेथड से, जैसे हमने फर्स्ट चैप्टर में भी किया हुआ है कि क्या ये ओ से ना जाके कहाँ से जा रही है, एक दूसरा पॉइंट है ओ डैश, वहाँ से जाती है। तो ये पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट से जाने वाली लाइन एक्चुअल में ओ से ना जाके, सेंटर से ना जाके कहाँ से जा रही है, ओ डैश से जा रही है। ठीक है, हम कॉन्ट्राडिक्शन मेथड का इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर ओ डैश से जा रही है तो हमको क्या पता है, ये जो ओ डैश से जाने वाली लाइन है, ठीक है, वो क्या होती है, सर्कल ये टेंजेंट पे परपेंडिकुलर होती है, क्योंकि वो ओ डैश से जा रही है, टेंजेंट को के पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट को टच करने वाली लाइन सर्कल के कहाँ से जाती है, जहाँ से भी जाती है, कितने डिग्री का एंगल बनाती है, वो 90 डिग्री का, यानी परपेंडिकुलर होती है। टेंजेंट के पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट से सर्कल पे जो टच करने वाली लाइन होती है वो परपेंडिकुलर होती है। इस लॉजिक के हिसाब से angle O dash P B, ठीक है, ओ डैश पी बी क्या होगा, 90 डिग्री होगा। इसको लिख सकते हैं हम as perpendicular, as perpendicular to A B at P passes, passes through, कहाँ से जा रहा है ये, ओ डैश से जा रहा है। देयरफॉर एक परपेंडिकुलर जो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट पी से जा रहा है तो वो कितने डिग्री का एंगल बनाता है, 90 डिग्री का। देयरफॉर मैं क्या लिख सकता हूँ इसको, मैं इसको लिख सकता हूँ कि angle O dash P B equal to कितना होना चाहिए, 90 डिग्री। क्यों लिखा मैंने ऐसा, क्योंकि वो क्या कह रहा है, वो ये कह रहा है prove that the perpendicular at a point of contact, एक परपेंडिकुलर जो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है टेंजेंट का, वहाँ से जाने वाला एक्चुअल में कहाँ से जाता है, सेंटर से जाता है। मैंने कहा नहीं, एक पॉइंट है मेरा ओ डैश, वो है परपेंडिकुलर, वहाँ से जाता है परपेंडिकुलर। अब है तो परपेंडिकुलर, तो एंगल कितने का डिग्री का बनाएगा, 90 डिग्री का, तो मैंने बना दिया, जाना यहाँ से चाहिए, लेकिन मैंने कहा नहीं वो ओ डैश ओ से नहीं जाता, सेंटर से नहीं जाता, वो ओ डैश से जाता है। तो ओ डैश से जाएगा तो परपेंडिकुलर है तो कितनी डिग्री का एंगल बनाएगा, 90 डिग्री का। एक परपेंडिकुलर है वो ओ से ना जाके ओ डैश से जा रहा है तो 90 डिग्री बना रहा है। लेकिन कायदे से थ्योरम क्या कहती है, थ्योरम ये कहती है कि भैया ओ सेंटर है, थ्योरम ये कहती है ओ सेंटर है और पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट क्या है, पी है, तो इन दोनों के बीच में क्या होगा, रिलेशन, परपेंडिकुलर का रिलेशन होगा, यानी एंगल कितने डिग्री का बनेगा, 90 डिग्री का। ठीक है, तो मैं लिख सकता हूं देयरफॉर होना क्या चाहिए, होना ये चाहिए कि एंगल ओ पी बी कितना होना चाहिए, 90 डिग्री होगा। किसकी वजह से लिखा मैंने ये, थ्योरम कहती है भैया ऐसा। इस लॉजिक को कैसे लिखा, ये लॉजिक तो मैंने खुद लिखा, क्यों, मैंने कहा नहीं ओ से नहीं जा रहा है, ओ डैश से जा रहा है। अगर ओ डैश से जा रहा है तो उसने क्वेश्चन में कहा है कि भैया जिस पॉइंट से जा रहा होता है परपेंडिकुलर, वो कितने डिग्री का एंगल बना रहा है, वो टेंजेंट पे परपेंडिकुलर है तो एंगल 90 डिग्री होना चाहिए। लेकिन थ्योरम कहती है कि भैया टेंजेंट के पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट से जो पास होती है जो लाइन परपेंडिकुलर तो होती है, साथ ही साथ कहाँ से जाती है, ओ से जाती है, सेंटर से जाती है। तो सेंटर से जाने वाली क्या होती है, परपेंडिकुलर होती है। तो सेंटर से जाने वाली लाइन क्या बना देगी, 90 डिग्री का। अब क्लियरली मुझे इक्वेशन 1 और इक्वेशन 2 से क्या दिख रहा है, R H S side equal है। आर एच एस अगर इक्वल है तो कहीं ना कहीं एल एच एस भी क्या होनी चाहिए, आपस में इक्वल होने चाहिए। तो मैं इसको लिख सकता हूँ comparing equation 1 and 2, 1 and 2, ठीक है। मैं क्या लिख सकता हूँ, R H left, left hand side क्या होनी चाहिए, इक्वल होनी चाहिए, कर दिया, क्योंकि आर एच एस इक्वल है ना, तो लेफ्ट हैंड साइड भी क्या होंगी आपस में इक्वल होंगी, कर दिया मैंने इक्वल। अब यहाँ से क्लियरली क्या दिख रहा है मुझे, angle O dash P B is equal to angle O P B, ठीक है। ये मुझे रिलेशन यहाँ से मिला, लेकिन अगर मैं फिगर को देखूं कहीं से इक्वल दिख रहा है, नहीं दिख रहा। मुझे क्या दिख रहा है, ये जितना भी है ना angle O P B, angle O dash P B उससे क्या है, ग्रेटर है, बड़ा है ना। यहाँ से यहाँ को चलोगे आप क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, यहाँ से चले यहाँ पे शुरुआत में आपको ओ मिल गया, उसके और आगे जाओगे तो ओ डैश मिलेगा, इसका मतलब ओ डैश पी बी क्या है, बड़ा है। तो मैं इसको ऐसा कुछ लिख सकता हूँ, from figure, from figure angle O dash P B क्या है, बड़ा है, ओ डैश पी बी क्या है, बड़ा, तो O dash P B is greater than angle O P B. ये 90 है, ये उसके और आगे जा रहा है, O dash P B is greater than O P B, ठीक है। अब ये बड़ा है, अब ऊपर वाले इक्वेशन में क्या दिख रहा है, इक्वेशन 3 को अगर आप देखोगे, इसको अगर 3 कहते हैं या फिर ऐसे कह लो, इसको 3 कह देते हैं। इक्वेशन 3 को देखोगे तो आपको एक जगह तो दिख रहा है दोनों क्या है इक्वल है, दूसरी जगह दिख रहा है दोनों क्या है, फिगर से दिख रहा है ये क्या है ग्रेटर है। लेकिन ये, ये जो रिजल्ट आया ना, ये किससे आया, ये रिजल्ट आया थ्योरम से, ठीक है। तो ये रिजल्ट सही है, और ये रिजल्ट किससे आ रहा है, फिगर से आ रहा है। इसका मतलब कहीं ना कहीं हमारा फिगर क्या है, गलत है। यानी ये दो, दो पॉइंट है ना, वो एक्चुअल में दो नहीं है, क्योंकि दोनों को क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। इक्वल होने के लिए इन दोनों को क्या करना पड़ेगा, कोइंसाइड करना पड़ेगा। जहां पे ओ है वहीं पे ओ डैश को भी होना पड़ेगा। ओ क्या है, सेंटर है, इसका मतलब ओ डैश और ओ दो अलग अलग पॉइंट नहीं, एक ही पॉइंट है। अगर एक ही पॉइंट है तो ओ सेंटर था, इसका मतलब ओ डैश भी क्या होगा, एक सेंटर होगा। इसका मतलब जो परपेंडिकुलर होता है, जो पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट को टच करता है, वो सर्कल के सेंटर से जाता है, ठीक है। तो मैं यहां से कंक्लूड करके इन दोनों रिजल्ट से कंक्लूड क्या कर सकता हूं, ये क्या हो सकता है, पॉसिबल नहीं हो सकता। क्यों? अगर ये दोनों इक्वल हैं तो ये बड़ा नहीं हो सकता ना। अगर angle O dash P B is equal to angle O P B, इन दोनों के रिजल्ट से आया तो फिगर से तो दिख रहा है ये बड़ा है, तो ये पॉसिबल नहीं हो सकता। तो मैं क्या कह सकता हूँ, it is not possible, it is not possible. अगर ये पॉसिबल नहीं है इसका मतलब ये तभी संभव हो सकता है जब क्या हो, इट इज, ये रिजल्ट तभी पॉसिबल हो सकता है, इट इज ओनली पॉसिबल जब दोनों पॉइंट क्या कर रहे हो, कोइंसाइड कर रहे हो, यानी दोनों पॉइंट एक ही जगह पे होंगे तभी जाके क्या होगा, ये रिजल्ट आ सकता है। O dash P coincide coincide with किसके साथ, ओ पी के साथ। बात समझ में आई होगी। ये मैंने क्या लिखा, ये हमारा परपेंडिकुलर था, मैंने कहा ओ मेरा परपेंडिकुलर ना होके ओ डैश पी मेरा परपेंडिकुलर है। ओ डैश पी अगर मेरा परपेंडिकुलर है तो एंगल कितने डिग्री का होगा, 90 डिग्री का। लेकिन थ्योरम से ओ पी बी 90 डिग्री होना चाहिए, क्योंकि सेंटर से जाने वाला जो लाइन है वो जहां पे पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट को टच करता है वहां पे कितना होता है, 90 डिग्री होता है, यानी परपेंडिकुलर होता है। तो थ्योरम के अकॉर्डिंग ओ पी बी 90 डिग्री होता है। और मैंने जो बनाया फिगर उसके अकॉर्डिंग ये परपेंडिकुलर है तो ये कितना बनाएगा, 90 डिग्री। तो क्लियरली ये दोनों क्या हो गए, आर एच एस साइड इक्वल है तो एल एच एस साइड भी दोनों की इक्वल हो गई। लेकिन फ्रॉम फिगर से, फिगर से क्या दिख रहा है कि ये वाला एंगल बड़ा है इससे, लेकिन ये दोनों तो इक्वल थे। इसका मतलब हमारा जो फिगर है ना वो गलत है, हमने ना ओ डैश और ओ को दो गलत जगह बना रखा है। इन दोनों को इक्वल करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, ओ डैश को वहीं बनाना पड़ेगा जहाँ पे ओ है। इसका मतलब O P, O dash P और ओ पी दो अलग अलग पॉइंट नहीं है, ये एक ही पॉइंट है। तो इन दोनों को क्या करना पड़ेगा, कोइंसाइड करना पड़ेगा। जैसे कोइंसाइड होगा तो ओ डैश ओ में मिल जाएगा। इसका मतलब जो परपेंडिकुलर पास होता है वो कहाँ से पास होता है, वो सेंटर से पास होता है। उम्मीद करता हूँ आपको ये एक्सप्लेनेशन पसंद आया होगा और समझ भी आया होगा। Thank you and have a nice day.